Hello everyone, good morning. तो चलिए इस वीडियो में एक और क्वेश्चंस करते हैं। और ये जो क्वेश्चंस है ये भी क्लास टेंथ का जो height And Distance है, ठीक है, height And Distance चैप्टर उससे लिया गया है। और Height And Distance का क्वेश्चन ऐसे कि आपको हम कई बार बोले कि बड़ा दिखता है, लेकिन ज़रूर नहीं कि उसका Solution बड़ा हो। आप इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया क्वेश्चन है। देखिए क्या कर रहा है यहाँ पे, कह रहा है जो एक ट्री है, ए ट्री ब्रेक्स, ब्रेक्स मतलब टूट जाना, a tree breaks due to storm, storm जो तूफान, आंधी तूफान आया उसके कारण वो क्या किया, टूट गया। A tree breaks due to storm and broken parts bend, तो टूटेगा तो ब्रोकन पार्ट्स क्या होगा, ऐसे टेप पेड़ है अगर टूट गया तो क्या होगा, झुकेगा, बेंड कर जाएगा, मुड़ गया। Okay, so that the top of the tree touches the ground making an angle 30 degree with it. जैसे एक पेड़ है, पेड़ जो टूट जाएगा तो पेड़ का जो टॉप होगा ना वो ग्राउंड को टच कर गया, टच कर गया और वो ग्राउंड के साथ एंगल बना लिया 30 डिग्री का। देखिए जैसे कि ये पेड़ है, ये हो गया ट्री, ओके, ये ए बी क्या है, ये ए बी ट्री है और ए जो है ना ट्री का टॉप है, ये है हमारा ग्राउंड, ये ज़मीन हो गया, ओके, ये ज़मीन हो गया। मान लीजिए ये storm के कारण ये पेड़ जो है ना, ये पेड़ क्या किया, यहाँ से टूट गया, ठीक है, यहाँ से ये पेड़ टूट गया, यहाँ से ये पेड़ टूट करके क्या होगा, ये, ये पेड़ जो है, ये पेड़ अगर यहाँ से टूटेगा ये ऐसे की तरफ, तो इधर भी जा सकता है, इधर भी, लेकिन ग्राउंड हम इधर बनाए हैं तो ये पेड़ क्या करेगा, ऐसे मुड़ जाएगा, ये पेड़ ऐसे मुड़ जाएगा। मान लीजिए ये मुड़ करके यहाँ पे इसको डॉटेड लाइन से हम दिखा दिए, ठीक है, पेड़ टूटा हुआ है ना, ये तो टूटा हुआ है। टोटल देखिए पेड़ का एक्चुअल लेंथ जो है, ट्री का एक्चुअल लेंथ वो ए से लेकर के बी तक का है, लेकिन सी पॉइंट से पेड़ क्या किया, वो ट्री जो है वो ब्रेक कर गया, टूट गया और डी पॉइंट पे ग्राउंड पे वो क्या किया, टच कर गया। मतलब ये जो पार्ट है ना सी डी, सी डी पार्ट कितना होगा, जितना ए सी होगा। क्या है ना कि ए सी पार्ट टूट करके ये सी डी पार्ट बन गया है ना। अगर हम ए सी पार्ट को यहां से यहां तक अगर हम एक्स मान लेते हैं तो सी डी भी क्या होगा, ये सी डी भी जो हमारा एक्स ही होगा, एक्स हो जाएगा। ओके, इधर सब मीटर में है तो ये एक्स मीटर हो जाएगा, ये भी एक्स मीटर हो जाएगा। एसी पार्ट जो है पेड़ का, ये जो टूट गया यहाँ से, यही एसी पार्ट ये ग्राउंड पे क्या किया, मुड़ गया है, ठीक है। और ये पार्ट जो है ना ग्राउंड के साथ यहाँ पे 30 डिग्री के एंगल बना रहा है, कह रहा है ना। देखिए broken part bends, bends so that the top of the tree, तो ये, ये जो डी है ना, ये डी, ये जो, ये जो है ये ट्री का टॉप है जो ऐसे मुड़ गया। Top of the tree touches the ground, tree का टॉप ग्राउंड को टच कर गया, making an angle 30 degree with it, ground के साथ वो 30 डिग्री का एंगल बना रहा है, ठीक है।
अब देखिए the distance between the foot of the tree, tree का फुट ये है पैर, to the point where the top touches the ground, और एस आर वो पॉइंट जहां पे ग्राउंड को टच कर रहा है, ये डिस्टेंस जो है ना वो 9 मीटर का है। ये क्या है, बी डी 9 मीटर का है। तो आपको ट्री का हाइट बताना है। ओके, सिंपल क्वेश्चन है। अब देखिए चलिए हम इसको बी सी, अब चलिए हम इस ट्रायंगल में यूज करते हैं जो हमारा टी फंक्शन है उस सबको। सॉल्यूशन डाल करके थोड़ा लिख लेंगे कि let A B, A B be a tree, ठीक है, A B be a tree, okay, and और C be the broken point जहां से वो टूट गया, इसको आप लिख लीजिएगा, ठीक है, सी ब्रोकन पॉइंट्स हो गया। अगर हम अब इस ट्रायंगल में यूज करें, क्या करें, from right triangle C B D, देखिए C B D, C B D, C B D में हम टेन फंक्शंस लगाते हैं, तो टेन फंक्शन जो लगाएंगे हम, तो टेन तीस डिग्री अगर लगाते हैं तो टेन का डेफिनेशन क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, तो परपेंडिकुलर तो हो जाएगा बी सी और बेस हो जाएगा बी डी, ठीक है, तो टेन तीस हो जाएगा one by root three is equal to B C, नहीं मालूम है लेकिन बी डी नाइन मीटर दिया हुआ है, ठीक है, तो root three B C is equal to nine और B C is equal to nine by क्या हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा। इसको अगर आप रेशनलाइज कर लें, ठीक है, तो ऊपर में नाइन रूट थ्री और नीचे थ्री, थ्री से काट दिए तो क्या हो गया, B C is equal to three root three हो गया। बी सी का वैल्यू कितना निकल गया, बी सी का वैल्यू है थ्री रूट थ्री। अब देखिए जैसे कि बी सी तो आ ही गया, अब हमको बी सी आ गया और हमारे पास यानी कि परपेंडिकुलर भी है, बेस भी है, तो बाय पाइथागोरस से हम हाइपोटेनस निकाल सकते हैं, पाइथागोरस, तो पाइथागोरस चलिए वो तो बहुत सिंपल भी है। अब इसमें हम टी फंक्शंस या टी रेशियो निकाल मतलब यूज करके ही हम इसका लेंथ निकाल सकते हैं सी डी का। देखिए जैसे आप टेन और कॉट का यूज करेंगे तो वो टेन कॉट का रिलेशन किस में होता है, परपेंडिकुलर एंड बेस में। लेकिन अगर हम साइन का यूज कर ले, साइन तीस, तो परपेंडिकुलर एंड हाइपोटेनस में जाएगा, और साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक में भी वही पर, हाइपोटेनस एंड परपेंडिकुलर में जाएगा। और कॉस का भी यूज करेंगे, कॉस का तो बेस एंड हाइपोटेनस में जाएगा, और कॉस का रेसिप्रोकल सेक, वही बात है। तो हम साइन या कॉस, कॉसेक या सेक, इस चारों में से कोई भी फंक्शंस का यूज करें तो हमारा ये जो हाइपोटेनस है वो निकल जाएगा। तो चलिए इसमें हम साइन तीस लगा के देखते हैं। तो साइन के डेफिनेशन होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, तो परपेंडिकुलर बी सी और हाइपोटेनस हो गया सी डी। तो साइन तीस one by two is equal to B C का वैल्यू अभी भी हमारे पास निकला है थ्री रूट थ्री और सी डी जो है ना एक्स मान है, X is equal to cross multiplication से सिक्स रूट थ्री हो गया। अब देखिए जितना x का वैल्यू ये है उतना ही x का वैल्यू ये है। तो अब हम लिख सकते हैं कि height of the tree, height of the tree, tree का हाइट जो है ना टोटल ए बी है, ए बी ना ट्री का हाइट है, और ए बी दो पार्टे बट गया है, एगो ए सी एगो बी सी। तो A B is equal to जो है टोटल क्या है, हमको बी सी और प्लस ए सी को जोड़ेंगे, और बी सी हमारा थ्री रूट थ्री है और ए सी जो है ना छः रूट तीन है, तो नौ रूट क्या होगा, नाइन रूट थ्री हो जाएगा। और रूट थ्री का वैल्यू नहीं गिवन है तो इसको हम रूट में ही छोड़ देंगे, बात समझे। तो इसका जो है ट्री का जो टोटल हाइट है वो नाइन रूट थ्री हो गया। तो होप कि आपको ये क्वेश्चन सॉल्यूशन समझ में आ गया है। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।